Hello dear students,
तो आ गए हम लोग आप लोगों के सामने neet 2022 के मार्क्स और रैंक का एनालिसिस लेकर। तो मैम टॉप 50 स्टूडेंट्स के मार्क्स कैसे हैं, कैसे वेरी कर रहे हैं और उसी के अलावा मार्क्स आप कैसे रैंक वेरी कर रही है वो हम लोग यहाँ पर आपसे डिस्कस करने वाले हैं।
बिल्कुल। अ, और स्टूडेंट इससे आपको ये हेल्प मिलेगी कि आपको अब नेक्स्ट ईयर के लिए क्या टारगेट्स रखने हैं। तो सर अपन देख सकते हैं यहाँ पे 715 जो टॉपर्स हैं वो 4 हैं और इस बार एज क्राइटेरिया हटा दिया है सर topper डिसाइड करने के लिए।
बिल्कुल। तो मैम फिर कैसे डिसाइड किया गया है कि 715 पे अगर चार लोग हैं तो उनकी रैंकिंग कैसे डिसाइड, ऑर्डर सब्जेक्ट के मार्क्स से?
अ, अ, जी सर, इसमें सबसे पहले फर्स्ट प्रेफरेंस बायो को दिया जाएगा।
हाँ वो तो ऑब्वियसली देना जाए, जैसे वहाँ मैथ्स को देते हैं तो यहाँ बायो को देना ही है।
बिल्कुल बिल्कुल। सेकंड प्रेफरेंस होगा केमिस्ट्री, और अगर उसमें भी सेम है तो फिजिक्स, और अगर उसमें भी सेम है तो we really don't know, क्योंकि उसके बाद एज डिसाइड करती थी।
अच्छा, हाँ,
अब एनटीए है, एनीथिंग is possible. सो 715 जी सर।
पर इस बार उनका काम आसान हो गया ना, क्योंकि 720 तो आए नहीं चार लोगों के, तो कहीं ना कहीं वेरिएशन आएगा ही आएगा, ऐसी बात नहीं है।
हाँ, राइट राइट राइट, बिल्कुल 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 सही बात है सर।
एग्जैक्ट तीन, ये तो पॉसिबिलिटी बहुत कम होगी एग्जैक्ट सेम मार्क्स तीनों में आ जाएं।
हम्म, और फिर वो कॉम्बिनेशन 715 बनाओ, राइट।
हाँ हाँ, मेरे हिसाब से फिर शायद वो या तो जैसे जेई के अंदर होता है कि जिसकी डेट एक मतलब जो बर्थ डेट होती है उसके हिसाब से वो डिसाइड करते हैं, फिर वो ऐसा कुछ क्राइटेरिया होगा।
ओके ओके। सो 715 पे 4 हैं स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं। 711 पर एक स्टूडेंट है, 710 पे 9 है, 707 पे 2 हैं, सात सौ, 706 पे और 705 पे 26 स्टूडेंट्स हैं, 26 स्टूडेंट्स।
706 पे
702 पे 1, 701 पे 5 और 700 पे 2, यानी टोटल 50 टॉप स्टूडेंट्स जो हैं वो 700 पर आकर रुक गए हैं।
मतलब 15 मार्क्स में समट गए हैं।
15 नंबर।
टोटल 15 मार्क्स के अंदर आपके 50 और टॉप 50 स्टूडेंट्स आ चुके हैं। तो आप कंपटीशन का लेवल देखिए, है ना। 720 तो इस बार वैसे भी नहीं आने थे, हम लोगों ने पहले प्रेडिक्ट कर दिया कि बहुत मुश्किल है 720 आना, क्योंकि पेपर वाकई में अच्छे लेवल का था।
बिल्कुल, बहुत। हालांकि सर काफ़ी लोग इस चीज़ को क्लेम कर रहे थे कि उनके स्टूडेंट्स के 720 आएंगे, बट <laughs> राइट।
हाँ, 720 आया था, वो तो माहौल तो बनाना ही पड़ता है ना, क्या कर सकते हैं उसके लिए। चलिए, तो ये तो ये टॉप 50। अब इसके बाद जो रैंक है ना वो ड्रास्टिकली डिक्रीज हो रही है, ड्रास्टिकली, मतलब जैसे जैसे दो दो पाँच पाँच छः छः मार्क्स के ऊपर हजारों के अंदर काउंटिंग जा रही है। हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स का डेटा अभी सारा तो हमारा अभी कंपाइल नहीं हुआ है। हमारी जो, अ, टॉप वो है वो है 685 अभी तक जो हमें पता चला है। तो हमारे जो स्टूडेंट है जिनकी 58 रैंक आ रही है जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर। सो बेसिकली अभी तक ये है और बाकी रिजल्ट कंपाइलेशन चल रहा है, हम हमारा अपना सारा रिजल्ट आपसे शेयर करेंगे। बट कुछ स्टूडेंट्स का हमारे पास रिजल्ट आया है जो हमारे स्टूडेंट्स हैं और आप देख सकते हैं वेरिएशन। मैम
यहाँ आप देख सकते हैं स्टूडेंट 661 मैक्स मार्क्स पे 2584 रैंक है, और जैसे ही 622 मतलब ऑलमोस्ट, thirty, twenty nine, twenty nine marks कम आते ही ये रैंक 11,885।
thirty twenty nine marks, 8000 लोग इन।
मार्क्स उनतीस मार्क्स में आठ हज़ार लोग समा गए हैं,
बिल्कुल, और जैसे ही और आठ नंबर कम हुए वैसे ही फिर देखिए ये क्लोज टू पंद्रह हजार रैंक चली गई है।
तीन हज़ार लोग फिर से उसके अंदर आ गए।
तो सर क्या एनालिसिस है आप?
मतलब हम अगर ऐसा बोल सकते हैं कि अगर हम 700 के नीचे आ गए हैं तो अब देखिए थोड़ा सा ऐसे रफ आइडिया लगा लेते हैं। यहाँ पर आपका 29 मार्क्स का वेरिएशन था तो 8000 लोग उसमें आ गए थे। यहाँ आपका 8 मार्क्स का वेरिएशन था, ऑलमोस्ट 3000 लोग यहाँ पर आ गए थे। तो अगर आप देखिए इसको डिवाइड करें 8 से तो ये आपके पास करीबन
ऑलमोस्ट ढाई, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
375 है ना, एक एक मार्क पर 375 लोग बैठे हुए हैं।
It's a tough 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 competition dear students.
तो हर एक मार्क के लिए 375 स्टूडेंट फाइट कर रहे हैं। और जैसे आप और डाउन जाते जाएंगे वो गैप और इनलार्ज होता जाएगा, क्योंकि ये तो आप 600 के ऊपर वाले मार्क्स की बात कर रहे हो। जैसे आप 600 से नीचे जाओगे मेरे हिसाब से एक एक मार्क पर दो दो हजार स्टूडेंट आना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि वहां पर मार्क रेंज ज्यादा होती है। ऊपर वाले सेगमेंट में मार्क्स रेंज क्या होती है कम। जैसे आप पीछे देखो तो गैप छूटे हैं, 715 के बाद सीधा 4 मार्क्स का गैप गया 711, फिर 710 के बाद फिर से 4 मार्क्स का गैप है 706, 5, 702, 701, 700। यहाँ देखो आप लोअर रेंज में ऑलमोस्ट, पर फिर भी यहाँ 703 गायब है, 704 गायब है। तो यहाँ थोड़ा वेरिएशन आता है, कम मार्क्स आते हैं, बट नीचे वाली रेंज में तो इतना स्ट्रांग वो आता है, इसलिए आप देख पा रहे हो कि यहाँ एक मार्क पर ज्यादा वेरिएशन नहीं है, लेकिन यहाँ आप एक मार्क पर देखोगे तो 375 स्टूडेंट्स का एवरेज वेरिएशन है, और नीचे आओगे तो और ज्यादा होता जाएगा। तो NEET 2022 आपको पता था टफ है, NEET 2023 में क्या होगा अभी हम नहीं जानते, बट ऑलमोस्ट इसी लेवल का होगा, क्योंकि मैम स्टूडेंट्स का नंबर तो वही रहने वाला है।
बिल्कुल सर। और सर मुझे लगता है कि जिस तरह की अनप्रिडिक्टेबिलिटीज़ हमारे एजुकेशन सिस्टम में चल रही हैं, देखिए स्टूडेंट्स क्रिप करने से, रोने से, गुस्सा करने से, किसी को दोष देने से कुछ भी नहीं होगा। हमें इसी सिस्टम में रहकर ही अपना करियर बनाना है। We should be prepared for the worst. और इस बार तैयारी सर मुझे लगता है ऐसा करनी चाहिए कि ये चार पांच जो क्वेश्चंस जो कॉन्ट्रोवर्शियल हैं, जिसके कारण वो भी आपको कट ऑफ के ऊपर जाने से ना रोक पाएँ। तो अब तैयारी और अच्छे से करनी है और फोकस्ड होके करनी है।
और दूसरी बात, जैसे मैम ने कहा कि हम सब ट्राई कर चुके हैं, कोई सुनने वाला नहीं है, तो जो जैसा है उसी में आपको परफॉर्म करके आगे बढ़ना पड़ेगा। देर मे बी केसेस जहां पर सिस्टम में प्रॉब्लम हुई हो, देर मे बी केसेस जहां पर आपके सेंटर में गड़बड़ी हुई हो, बट कोई फर्क नहीं पड़ता। दो सेंटर्स थे जहां पर वापस से एग्जाम हुआ था, तो अगर उनको लगेगा कि हुआ है तो वो कर लें कंसिडर, वरना हम लोग चिल्लाते रहेंगे, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। इसलिए आप अगर NEET 2023 को टारगेट कर रहे हैं तो आपके सामने 2022 एक रियलिस्टिक एग्जाम्पल है कि आप अपने लेवल को डाउन करके रखते हो तो क्या हो सकता है। इसलिए हमेशा आपको जो पेपर का लेवल आना है उससे एटलीस्ट 15 टू 20% हायर लेवल पे प्रिपरेशन करनी चाहिए, जिसका हम लोग बहुत स्पेसिफिकली ध्यान रखते हैं। आपको भी इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, आप अपने आप को कंस्ट्रेंट ना करें कि इतना ही तो पूछा जाता है, मैं इससे आगे ज़्यादा क्यों पढ़ूं। नहीं नहीं नहीं, हमेशा आपको 10 से 20% ऊपर का पढ़ के चलना चाहिए, कवर करके चलना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में ऐसा होता है और ऐसा ही 2022 के अंदर हुआ है। 2023 में आपके साथ ऐसा ना हो, इस चीज़ का आप जरूर ध्यान रखें। फाइनली वो स्टूडेंट्स जो इस बार क्रैक नहीं कर पाए हैं कंपटीशन की वजह से, एग्जाम में गड़बड़ी की वजह से, वो हारे ना, ठीक है।
कोशिश करने वाले कभी हार नहीं होती। तो अगर आपके पास अटेम्प्ट है, आप चाहते हैं कि आप एक और अटेम्प्ट देकर, एक और ड्रॉप देकर आप वाकई में क्रैक कर सकते हैं, आपके अंदर डेडिकेशन का लेवल है, तो हम लोग लेकर आ रहे हैं नीट टाइम सेवर कोर्स का बैच टू ऑन 14 सितंबर। ऑनलाइन स्टूडेंट्स के लिए ये सिर्फ पांच हजार रुपए में है, लेकिन यह है 15 सितंबर तक, उसके बाद इसकी प्राइस बढ़ जाएगी, तो आप इसका जरूर ध्यान रखें। और साथ ही साथ आप हमारे यहाँ ऑफलाइन सेंटर में भी आ सकते हैं। कोटा सिक्सटी थाउजेंड रुपीज उसकी फी है, आपकी पूरे साल की फी है, इसके अंदर सब कुछ इंक्लूडेड है, मटेरियल है, सिर्फ हॉस्टल खाना वाना इंक्लूडेड नहीं है, पढ़ाई के रिलेटेड जो भी चीजें हैं सब कुछ यहाँ पर इंक्लूडेड है। तो अगर आप NEET 2023 को दोबारा से अटेम्प्ट कर रहे हैं, यहाँ पर कोई नोन है जो उसे टारगेट कर रहा हो, उसे आप टाइम सेवर कोर्स जरूर सजेस्ट करें, क्योंकि मैम टाइम सेवर कोर्स में हम लोग बिल्कुल टाइम पे सारा सिलेबस कवर करवाते हैं। और मैम थोड़ा सा बच्चों को टीचिंग मेथोडोलॉजी के बारे में जरूर बताएं।
बिल्कुल बिल्कुल। टाइम सेवर कोर्स की सर जो बेस्ट पार्ट है, जिस जो रियली हेल्प करता है, जनरली कोर्सेज में पहले थ्योरी करवा देते हैं फिर एक साथ क्वेश्चंस करवाते हैं, पर यहाँ पर हम हर लेक्चर को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, पहले थ्योरी पढ़ाते हैं और उसी थ्योरी से related practice hand to hand करवाते हैं। इस बार स्टूडेंट्स अगर जैसे मैं बायो की भी बात करूं तो स्टेटमेंट क्वेश्चंस जो हैं, असर्शन रीजन है, उसके लिए सर एक अलग से पीएसएस बना दिए, उसकी और प्रैक्टिस हम लोग इस बार करने वाले हैं। फिजिक्स केमिस्ट्री में भी इन सब बातों का जो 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 भी 2022 में अनप्रिडिक्टेबिलिटीज हुई हैं उन सब के साथ हम तैयारी करेंगे। और स्टूडेंट्स ये लास्ट बैच ओपन हुआ है, इसके बाद अब कोई ड्रॉपर बैच Etoosindia की तरफ से नहीं आएगा।
कोई बैच नहीं। तो बिल्कुल अगर आप टारगेट करें NEET 2023 को तो ज्वाइन करें time saver course, because it's the best droppers course, और इसके साथ आप अपने 2023 के टारगेट को कंप्लीट कर सकते हैं।